और देगे बकसर ट्रेन दुर्गटना पर अपडेट आपको दे रहे हैं घायलों का अलग अलग अस्पतालों में इलाज जारी है रिस्क्यू कर घायलों को बाहर निकालने के साथ ही सबसे पहले नो व्यात्रियों को भोशपूर सदर अस्पताल में भड़ती कराया गया है हमारी टीम राद के दो बजे भोशपूर सदर अस्पताल पहुंची तो वेस्ट बंगाल और बिहार के नो घायल यात्री इलाज रत थे डॉक्टरों के टीम इलाज में जुटी थी जबकि जिला प्रशपूर सदर अस्पताल का अजायसा लिया समबाद दाता रजनीश कुमार ने बकसर के रगुनाथपूर में ट्रेन हादसे में घायल लोगों का इलाज शुरू हो चुका है और इस वक्त हम भोजपूर के सदर अस्पताल में हैं यहाँ पर नो घात्री जो है जो घायल है उन्हें अस्पताल लाया गया है और इलाज शुरू हो चुका है तमाम जिला प्रसासन के जो अजिकारी है यहाँ पर मोनेटरिंग करने में जोटे हुए हैं साथी सभी इमरज लगातार जो मित्कों की संख्या है उसमें भी जाफा हो रहा है जबकि सतर लोग घायल हुए थे उन घायलों में से नो जो घात्री हैं उन्हें भोजपूर के सदर स्पताल में भरती कराया गया है और इस वक्त सदर स्दीम के साथ साथ भोजपूर जिला के एडिम जिला वेश्ट पंगल से हैं अच्छा दिली से अब सबार हुए थे अनंदियर से अच्छा कुछ याद आ रहा है अचानक कैसा महसूस हुआ एकदम से जटका लागा और पर ऐसा लाग रहा था कि पट्री से उतर रहे ट्रेंड जटका लागा था उत नहीं पाता है उसके उससे ब आपके बढ़ी है आपके बोगी में जो यात्री है क्या सुरक्षित निकल गए सब बाहर उतर आई जयाद है आपके साथ और आपके परिजन भी थे हां दोस्त वगरा यह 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 आपके साथ यह बताए कुल कितने घायल यहां पर पहुंचे हैं अभी यहां पर नौ लोग नौ लोग आई होने हैं क्या इस्तिती लग रही है नहीं अभी जिला पदा धिकारी महोदे के निरदेशन में हम लोग देख रहे हैं इनलों को सभी की स्थिती सामान है कोई दिक्कत नहीं है अभी डियम सर भी यहीं पर हैं अच्छा इस पी सर भी हैं और हम लोग देख रह में इंतियाम मुकमल किया गया था हाला कि बगल में आ रहा है इसलिए यहां पर ज्यादा पेसेंट को यानि ज्यादा यात्री को यहां लाया गया है और यहां पर इलाज बेहतर रूप से किया जा रहा है पढ़ियनों को सुचना दे दी गई है जैसे ही जो यहां से यात्री है सफर कर रहे तमाम यात्रियों के सूची रखी गई, कोई भी परिशन जानकारी लेना चाहते हैं तो उससे हर जानकारी दी जा रही है साथी कई चेनों के रूट में बतलाओ किये गए हैं, अधिक जानकारी दे रहे हैं समबाददाता रवियस्त नरायन नौटिस एक्सप्रेस के बकसर के पास हुए हादसे के बाद, दानापूर जंक्चन में अपातकालीन जो है, वो यहाँ पर डिस्क बना गया है और अपने अपने परिजनों को जो है, वो जानकारी लेना चाहते हैं लोग, और यह देखें, अपातकालीन सहाता के अंदर यहाँ पर खोला गया है, और यहाँ पर लागतार जिम्मेदारी दी गई है कि कोई भी अगर व्यक्ति जो बाहर से आ रहे हैं, वो अपने परिजन गाड़ी में, पचीस सो छे में, उनका चार्ट लिस्ट है, उनका पूरा बीवरन यहाँ पर है, जो जो भी आदमी आती प्यातरा कर रहे हैं, वो गाड़ी में, और जो जो गाड़ी डाइबर्ट है, जो परिवार अगर जो सफर कर रहे थे, उनके परिवार जना अगर आकर जानना चाहते हैं तुरकी पूरी जाना चाहते हैं जी मिलेगे यहाई के मिलेगे और यहाँ पे हेलप-Line नंबर भी है फोन के द्वारा भी आप पता कर सकते हैं कई ट्रेने जो है उनको रूप डाइवर्ट किया गया है क्या उसकी सुची लिड्ट जी जी लिड्ट मिला हु तो यहां पे कई ट्रेनों को यहां पे जो है वो डिवर्ट किया गया है और हेल्ब लाइन नंबर जो है वो भी यहां पे जारी किया गया जा रही है अभी क्या स्थिती है जो परिजन हैं उनके हालात क्या है और वहां पे जो परिजन सफर जो सफर कर रहे थे वह सुरक्षित हैं या नहीं है कैमरा प्रसंद नजाय दूबे के साथ रवी इसनारान नूज लगिन पटना